A और B are roots of this equation, A x square plus B x plus C is equal to 0, then which equation will have roots AB plus A plus B and AB minus A minus B, that's very very interesting, right? तो चलिए ज़रा देखते हैं कि इस question को कैसे करेंगे और आसानी से हमारा अंसर निकलने वाला है, यह बहुत असानी से होगा, देखें यहां पर आप देखोगे A plus B निकालो, sum of roots, roots की value क्या दिये है A और B, इसलिए यह जो मैंने लिखा A plus B है sum of roots, अब इस equation में sum of roots क्या होंगे, minus coefficient of x divided by coefficient of x square, जिसको आप बोलते हो, minus B upon A A plus B आपने कहा, minus B upon A के बराबर है, मैंने कहा, okay, कोई दिखकत नहीं है मुझे, फिर आपने कहा कि यह जो product of root होगा, A into B, क्योंकि roots क्या है A और B, product of root जो आएगा वहां से, यहां से आजाएगा C upon A C upon A, यह निकल गया, मुझे जो पहली question दी थी, वहां से अब दूसरी question के पास जाते हैं, आप ज़रा देखो sum of roots क्या है sum of roots अगर आप कहोगे दूसरी question की, तो आ रही है 2AB, आ रही कि नहीं आ रही है 2AB आ रही है, लेकिन आप यहां देखो के sum of root जो अगर निकालने गए है तो वो 2AC upon A square बन रहा है, यानि C और A के form में आ रहा है कहीं भी किसी भी option में, sum of roots में मेरा B नहीं बन रहा है यानि मुझे यहां change करना पड़ेगा, मुझे पता है 2AB किसके बराबर है 2C upon A के बराबर है, और जैसे ही आपने यह देखा, आपके दो option गलत होगे A और D immediately, क्योंकि A और D option में, जो sum of roots हैं इस equation के जिसके roots यह दोनों हैं, वो A और C में minus 2AC upon A square आ जाएगा यानि minus 2C upon A आ जाएगा, मुझे कहा चाहिए यह plus 2C upon है तो यह गए, अब मेरे पास दो option और बचे हैं, इन दोनों option में जो differentiation है, वो यहां से हो रहा है, कि C square minus B square मिलने वाला है या C square plus B square मिलने वाला है, बस, यह आपको सीधा-सीधा answer दे देगा इस question में आपको कहीं कोई तकलीफ नहीं होने वाली है चली जड़ा देखते हैं कि फडाक से कैसे answer यहां से आ सकता है अब देखें ज़रा आप ज्यान से कि अगर आप product of roots में गए इस case में, आप ज़रा निकाल लिए, आपको मिलेगा A square B square minus of A plus B whole square जैसे ही आपने लिखा A plus B whole square यहां पर A plus B की value आपको दिख रही कि नहीं दिख रही है क्या है, B by A, यहीं B square by A square और यह value क्या हो जाएगी आपकी C square by A square ज़्यादा दिमागी नहीं लगाना था सर अगर B square के साथ negative आ गया है तो फिर तो दूसरा option ही सही हो सकता है बस खतम होगे question इतना ज़्यादा tension नहीं लिना है quadratic की question है तो परेशान होगे बहुत आसान question है यह भी आपका ठीक है, C square upon A square minus B square upon A square मैं दिख रहा है कि minus आना है बस हो गया, ज़्यादा tension नहीं लेना है